हेलो, कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज हम आपको बेबी अम्ब्रेला फ्रॉक कटिंग करना सिखाएँगे और स्टिच करके भी दिखाएँगे। तो चलिए हमने मार्कर लिया है और सुई धागा, कैंची, इंची टेप, स्केल और तीन पेपर लिया है। तो आप भी इसी तरह से ले लीजिए। तो पहले हम दो पेपर को अलग रख देते हैं। एक पेपर हमने लिया है, एक फुल पेपर है, देखिए। इसके बाद हमें इस तरह से इसको फोल्ड करना है। तो आप भी इसी तरह से फोल्ड कर लीजिए। अब बंद साइड की, बंद साइड से हमको निशान लगाना है। तो देखिए हम ढाई इंच पे गले का निशान लगा रहे हैं। गले की गहराई हम तीन इंच पे रख रहे हैं और नीचे से भी हम गले की चौड़ाई ढाई इंच पे ही रख रहे हैं। तो इस तरह से आपको एक बॉक्स बनाना है। देखिए हमने बॉक्स बना लिया है। इस तरह से हमको एक तिरछा निशान लगाना है एक इंच पे और इसे गोलाई दे देना है। देखिए इस तरह। फिर हम शोल्डर रख रहे हैं ढाई इंच का। शोल्डर की गहराई हम साढ़े चार इंच पे लगा रहे हैं निशान। तो आप भी साढ़े चार इंच पे निशान लगा लीजिए। और यहाँ भी एक बॉक्स बनाना है आपको इस तरह से। इसके बाद यहाँ भी हम तिरछा एक एक इंच पे निशान लगाएँगे और हम शोल्डर की गोलाई दे देंगे। तो देखिए इस तरह से। तो इसके बाद हम चेस्ट की चौड़ाई ले रहे हैं आठ इंच पे और लंबाई हम दस इंच रखेंगे तो ग्यारह इंच पे हम निशान लगाएँगे। एक इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा दोनों साइड से। तो पहले इस तरह सीधी लाइन खींचना है, आपको निशान लगाना है। इसके बाद कमर की चौड़ाई हम साढ़े सात इंच रख रहे हैं। इस तरह इसको दोनों को मिला देना है। तो चलिए इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। इसके बाद हम गले की कटिंग कर रहे हैं। तो नीचे से देखिए जिधर हमारा खुला साइड है वहाँ पे हमें एक इंच पे निशान लगाना है और राउंड में निशान लगा के इसको पेपर को कट कर देना है। इस तरह देखिए निशान लगाइए और यहाँ पे आप गोलाई में कट कर दीजिए। तो देखिए अब हम इसका शोल्डर अलग कर लेते हैं।
तो देखिए हमारा टॉप कट के रेडी है। तो चलिए हम इसका घेर कटिंग करते हैं। तो ये हमने देखिए इस तरह से इसको मोड़ना है। इसमें देखिए दो पेपर है, आपको दो पेपर में इसी तरह से फोल्ड करना है। तो हमने दो पेपर लिए है और इस तरह से आपको फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से। इसके बाद आपको टॉप रखना है, बंद साइड से जिधर बंद है उधर से बंद साइड की तरफ़ रखना है और इस तरह से जितना टॉप है हमारा उतनी दूर पे आपको गोलाई में इस तरह निशान लगाना है। तो देखिए हमने निशान लगा लिया है। तो इसकी हम लंबाई लेते हैं। तो लंबाई मैं ग्यारह इंच ले रही हूँ। तो देखिए हम ग्यारह इंच पे निशान लगाएँगे। तो ऊपर साइड जिधर हम निशान लगाए हैं, नीचे की साइड उधर से हमको ऊपर से ग्यारह इंच नीचे तक मापना है और इस तरह गोलाई में निशान लगाते जाना है। देखिए इस तरह से तो हमने निशान लगा लिया है। अब आपको इसी निशान पे दोनों पे कटिंग करना है। तो देखिए हमने कटिंग कर लिया है तो हमारा नीचे का भी घेर कट के रेडी है। तो चलिए अब हम इसके गले की पट्टी कट कर लेते हैं। तो देखिए जो उसमें नीचे के नीचे के घेर से जो पेपर बचा था, उसी में हम इस तरह से फोल्ड करके गले की पट्टी कट कर रहे हैं। तो गले की पट्टी आपको हमेशा उरेब में कटिंग करना है, इसका ध्यान रखिए आप। तो चलिए अब हम इसकी स्टिचिंग आपको सिखाते हैं। तो देखिए पहले आपको टॉप का भाग लेना है। तो इसमें दो पेपर है तो पहले हम एक को अलग कर दे रहे हैं। अलग करने के बाद हम टॉप पहले रखेंगे। इसके बाद ऊपर से हम इस तरह से बीच से सिलाई शुरू करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसके ऊपर नीचे का पार्ट रख लिए हैं और उस पर हम बीच से ही सिलाई शुरू करेंगे। देखिए इस तरह से आपको आपको सिलना है। तो देखिए एक साइड इधर हम सिल लिए हैं, अब हम धागे को लॉक करके धागा कट कर देंगे।
दूसरी साइड भी हमको बीच से ही, जहाँ से हमने सिलाई स्टार्ट किया था, वहीं से हमको बीच से ही इधर भी सिलना है। तो देखिए हम इस साइड भी सिल ले रहे हैं। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता है तो हमें कमेंट में लिखिएगा। तो इस तरह से आपको पूरा सिलना है। तो देखिए हमने सिल लिया, अब हम धागे को लॉक करके धागा कट कर देंगे। देखिए इस तरह से हमारा एक साइड का सिल के तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम दोनों साइड सिलेंगे। तो चलिए हम दूसरी साइड भी सिल लिए हैं। इसके बाद हम इसका शोल्डर अटैच करेंगे। तो देखिए एक हमको सीधे भाग से रखना है, उस पर दूसरा भाग जो है उल्टी साइड से रख के इस तरह शोल्डर अटैच करना है। देखिए एक साइड का शोल्डर हम सिल लिए हैं। इसी तरह से आपको दूसरी साइड का भी शोल्डर अटैच करना है। तो देखिए हमने दोनों साइड का शोल्डर सिल लिया है। देखिए हमने शोल्डर सिल लिया है। इसके बाद आपको पट्टी लेना है, जो हमने पट्टी कट किया था, इस तरह आपको रखना है और इसको अटैच करना है। तो देखिए हमने पट्टी सिल लिया है। अब आपको शोल्डर पे अटैच करना है। तो चलिए हम आपको बताते हैं। तो देखिए इसे डबल फोल्ड करना है पट्टी को और इस तरह शोल्डर पे रखना है और यहाँ से सिलाई शुरू करना है आपको। आराम से सिलिएगा क्योंकि पेपर है तो फट जाता है, कपड़े पे बहुत अच्छे से सिलाता है तिरछा पट्टी। तो देखिए इस तरह से आपको पूरा सिलना है। तो चलिए हम सिल लेते हैं। देखिए हमने पूरा सिल लिया है। इस तरह से आपको भी सिलना है। तो चलिए जो एक्स्ट्रा पेपर है हम उसे कट कर देते हैं।
तो चलिए इसे हम आपको फोल्ड करके भी सिल के दिखा देते हैं। तो देखिए इस तरह से आपको फोल्ड करना है अंदर की साइड और आपको सिलना है। इसी तरह से आपको पूरा नीचे की साइड फोल्ड करते हुए सिलते जाना है। तो चलिए हम आपको सिल के दिखाते हैं। तो देखिए हमने पूरा सिल लिया है एक साइड का। इसी तरह से आपको पूरा गले पे भी सिलना है और दूसरे साइड का शोल्डर भी हमें इसी तरह से अटैच करना है। तो देखिए हमने गला और शोल्डर दोनों साइड हमने सिल लिया है। तो चलिए अब हम आपको नीचे के साइड सिलना सिखाते हैं। तो नीचे की साइड भी आपको इस तरह रखना है और नीचे का भाग जो है डबल फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से आपको डबल फोल्ड करना है और यहाँ से आपको सिलाई शुरू करना है। देखिए इस तरह से आपको फोल्ड करते हुए पूरा सिलना है। इसी तरह से आपको पूरा सिल लेना है। तो देखिए हमने पूरा सिल लिया है। तो चलिए अब हम आपको साइड फिटिंग सिखाते हैं। तो देखिए हमको यहाँ से शोल्डर की साइड से सिलना है। तो पहले शोल्डर की साइड से शुरू में हमें लॉक करना है। अच्छे से लॉक कर दीजिए आप। उसके बाद आप बराबर से रखते हुए सिलते जाइए। देखिए इस तरह से आपको पूरा सिलना है नीचे तक। सेम इसी तरह से आपको दूसरी साइड भी सिलना है। तो देखिए हमने पूरा सिल लिया है। अब हम धागे को लॉक करके धागा कट कर देंगे। अब दूसरी साइड भी हम सिल लिए हैं। देखिए इस तरह से हमारा पूरा फ्रॉक, अम्ब्रेला फ्रॉक पूरा सिल के रेडी हो गया। तो चलिए इसे हम सीधा करके आपको दिखाते हैं।
तो देखिए, इस तरह से इसका लुक आया है। प्लीज़ हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। कहीं कुछ नहीं समझ में आता है तो हमें कमेंट करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।